हेलो दोस्तों, मेरा नाम है चंद्रकांत पांडे और आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल चंद्रा स्टडी पॉइंट पर। आज मैंने कम्प्यूटर के परिचय के बारे में एक ये बनाया है वीडियो, तो आप देख पा रहे होंगे। तो लेकिन इसके पहले मैं मैं कहना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि कम्प्यूटर के करीबन मैं दस वीडियो बनाऊंगा। उम्मीद करता हूँ वो वीडियो बहुत परीक्षाओं के पूछे गए प्रश्नों से संबंधित होंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो पहला प्रश्न है कम्प्यूटर, कम्प्यूटर का पूरा नाम क्या होता है? अक्सर लोग पूछ लेते हैं, तो कम्प्यूटर के बारे में, कम्प्यूटर का पूरा नाम हम जान लेते हैं। तो सी फॉर हो जाएगा कैलकुलेशन, अर्थात गणना, माफ़ कीजिए, तो हो जाएगा कैलकुलेशन, कैलकुलेशन मतलब गणना। उसके बाद ओ से हो जाएगा ऑपरेटिव, ऑपरेटिव क्रियाशील। उसके बाद एम से हो जाएगा मशीन, यांत्रिकी, मशीन मतलब यांत्रिकी। उसके बाद पी से प्रोसेसिंग, प्रोसेसिंग मतलब प्रक्रिया। यू से यूजफुल, यूजर भी होता है, यूजफुल हो जाएगा इसका, यू से यूजफुल। उसके बाद टी से हो जाएगा ट्रेड या थरसारस। उसके बाद ये हो जाएगा शब्दकोश, हिंदी में हो जाएगा, ट्रेड भी होता है और ये भी हो जाएगा। उसके बाद ई से हो जाएगा एक्सटेंसिव, विस्तृत। उसके बाद आर की बात करें तो हो जाएगा रिसर्च, आर से रिसर्च, अनुसंधान या शोध। तो उम्मीद करता हूँ ये चीज़ें आपने नोट भी कर ली होंगी, तो इसको आप नोट करना चाहें तो नोट कर लें, क्योंकि बहुत पूछे जाते हैं प्रश्नों में। तो ये आपको मालूम होना चाहिए। जिसके अगर ये आपको ये कम्प्यूटर का पूरा नाम पता है तो इसकी मदद से आप कम्प्यूटर की परिभाषा आसानी से याद कर सकते हैं। मतलब कम्प्यूटर, जैसे कि इसकी परिभाषा आपको बनानी है तो एक ऐसा यंत्र, कम्प्यूटर एक ऐसा यंत्र है जो गणना करने, क्रियाशील, यांत्रिकी प्रक्रिया को बढ़ाने, उपयोग, उपयोगी और शब्दकोश में भंडारण और अनुसंधान से संबंधित होता है। तो इसकी परिभाषा हम जान लेते हैं। अतः कम्प्यूटर का तात्पर्य एक ऐसे यंत्र से है, एक ऐसे यंत्र से है जिसका प्रयोग गणना, प्रक्रिया, यांत्रिकी, अनुसंधान, शोध आदि कार्यों में किया जाता है। उसके बाद एक महत्वपूर्ण परिभाषा जान लेते हैं ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी के अनुसार। ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी के अनुसार ये महत्वपूर्ण परिभाषा है, इसको आप ध्यान दीजिएगा।
कंप्यूटर एक स्वचालित electronic machine है जो अनेक प्रकार की तर्कपूर्ण गणनाओं के लिए प्रयोग की जाती है। आप इसका ध्यान रखिएगा, ये बहुत ही महत्वपूर्ण परिभाषा है, बहुत बार पूछी जा चुकी है, इसलिए मैंने इसको शामिल करना आवश्यक समझा। इसको आप ध्यान में रखिएगा, इसको आप नोट कर लीजिएगा, नोट करना चाहें तो। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, कंप्यूटर की विशेषताओं के बारे में हम जान लेते हैं। कंप्यूटर की विशेषताएँ, तो पहली विशेषता हो जाएगी गति। कंप्यूटर की पहली विशेषता हो जाएगी गति। तो गति के बारे में जान लेते हैं। तो कंप्यूटर की जो कंप्यूटर की गति, कंप्यूटर एक सेकंड में लाखों गणनाएँ कर सकता है। किसी मनुष्य द्वारा पूरे साल में किए जाने वाले कार्य को कंप्यूटर कुछ ही सेकंड में कर सकता है। कंप्यूटर प्रोसेसर के स्पीड को हर्ट्ज, जो इसको अगर हम लिखना चाहें तो इंग्लिश में लिखते हैं एच और स्मॉल जेड, इसे आप शो किया जाता है हर्ट्ज को में मापते हैं। वर्तमान समय में computer nano second, nano second मतलब दस की घात माइनस नौ, नैनो सेकेंड में गणनाएँ कर सकता है। कंप्यूटर की गति को एक सेकेंड में प्रोसेस किए गए निर्देशों की संख्या के आधार पर मापा जाता है। वर्तमान में कंप्यूटर एक सेकंड में दस लाख अर्थात मिलियन, दस लाख मतलब मिलियन हो जाएगा, आप भली भांति जानते हैं। वर्तमान में कंप्यूटर एक सेकंड में दस लाख से भी अधिक निर्देशों को प्रोसेस कर सकता है एक सेकंड में। अतः कंप्यूटर की गति को M I P S, M I P S, M I P S, इसको आप ध्यान में रखिएगा, एम आई पी एस, इसका जो पूरा नाम हो जाएगा मिलियन इंस्ट्रक्शन पर सेकेंड में मापा जाता है। उसके बाद हम बात करते हैं अगले, अगले, अगले नंबर की। तो अगली विशेषता हो जाएगी स्वचालित, मतलब ऑटोमेटिक। कंप्यूटर एक स्वचालित मशीन है जिसमें गणना के दौरान मानवीय हस्तक्षेप की संभावना नगण्य रहती है, अर्थात ना के बराबर रहती है। हालाँकि कंप्यूटर को कार्य करने के लिए निर्देश मनुष्य द्वारा ही दिए जाते हैं, पर एक बार आदेश दिए जाने के बाद वह बिना रुके कार्य कर सकता है, इसलिए इसे स्वचालित मशीन कहा गया। जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा, जब प्रिंटर मतलब कोई चीज़ प्रिंट करनी होती है तो हमें उसे बताना होता है कि कितनी कॉपियाँ निकालनी है, और कंप्यूटर से हम प्रिंट कर देते हैं तो करीबन सौ कॉपी, दो सौ कॉपी जितनी भी हमें चाहिए होती हैं वो निकाल देता है। इसे कह, ये इसीलिए इसे स्वचालित कहा जाता है। ये हो गया उदाहरण। उसके बाद हम बात करते हैं त्रुटि रहित कार्य की। तो अगली विशेषता हो जाएगी त्रुटि रहित कार्य।
तो कम्प्यूटर की गणनाएँ लगभग त्रुटि रहित होती हैं। गणना के दौरान अगर कोई त्रुटि मतलब एरर जो होती है पाई भी जाती है तो वह प्रोग्राम या डाटा में मानवीय गति गलतियों के कारण होती है। अर्थात जब मनुष्य गलती करता है उसी के कारण वो गलत परिणाम देता है, वरना कम्प्यूटर कभी भी गलती नहीं करता है। अगर डाटा और प्रोग्राम सही है तो कम्प्यूटर हमेशा सही परिणाम ही देता है। और कभी-कभी वायरस के कारण भी कम्प्यूटर में त्रुटियाँ आ जाती हैं। तो उसके बाद अगले विकल्प की बात करें, अस्थायी भंडारण क्षमता, परमानेंट स्टोरेज। तो चौथे विकल्प की बात, चौथी विशेषता हो जाएगी अस्थायी भंडारण क्षमता। कम्प्यूटर में प्रयुक्त मेमोरी को डाटा, सूचना और निर्देशों के अस्थायी भंडारण के लिए प्रयोग किया जाता है। चूँकि कम्प्यूटर में सूचनाएँ इलेक्ट्रॉनिक तरीके से संग्रहित की जाती हैं, अतः सूचना के समाप्त या नष्ट होने की संभावना कम रहती है। तो उसके बाद हम अगली विशेषता के बारे में बात करेंगे। उसके बाद बात कर लेते हैं अगले विशेषता, अगली विशेषता हो जाएगी विशाल भंडारण क्षमता, लार्ज स्टोरेज कैपेसिटी। तो विशाल भंडार के बारे में बात करें तो कम्प्यूटर के बाह्य अर्थात एक्सटर्नल तथा आंतरिक इंटरनल संग्रहण माध्यमों में असीमित डाटा और सूचनाओं का संग्रहण किया जा सकता है। कम्प्यूटर में सूचनाएँ कम स्थान घेरती हैं, अतः इसकी भंडारण क्षमता विशाल होती है। आप लोगों ने देखा होगा जो पीडीएफ फाइल होती है, जो पीडीएफ फाइल होती है इसकी जैसे कि पाँच छः एम बी की फाइल है तो ये करीब साठ पेज की हो जाएगी। मतलब अगर ये साठ पेज की फाइल है तो ये बहुत ज़्यादा दो या तीन एम बी में आ जाएगी, इसलिए इसे विशाल भंडारण क्षमता कहा जाता है। कम एम बी में बहुत ज़्यादा चीज़ें संग्रहित की जा सकती हैं। उसके बाद अगली विशेषता हो जाएगी भंडारित सूचना को तीव्र गति से प्राप्त करना। तो इसके बारे में बात कर लेते हैं। प्रयोग कम्प्यूटर प्रयोग द्वारा कुछ ही सेकंड में भंडारित सूचना में से आवश्यक सूचना को प्राप्त किया जा सकता है। रैम के प्रयोग से यह काम और भी सरल हो गया है। रैम का भी मैंने पूरा नाम बताया है, तो आपको ये बताना है रैम का पूरा नाम क्या होता है, कमेंट में कमेंट करिएगा। उसके बाद अगली विशेषता हो जाएगी जल्द निर्णय लेने की क्षमता। तो जल्द निर्णय लेने की क्षमता कम्प्यूटर की अगली विशेषता हो जाएगी।
कंप्यूटर परिस्थितियों का विश्लेषण कर पूर्व में दिए गए निर्देशों के आधार पर तीव्र निर्णय की क्षमता रखता है। आप ध्यान में रखिएगा, कंप्यूटर परिस्थितियों का विश्लेषण कर पूर्व में दिए गए निर्देशों के आधार पर तीव्र निर्णय की क्षमता रखता है। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। अगली विशेषता हो जाएगी विविधता। अगली विशेषता हो जाएगी विविधता। तो विविधता के बारे में जान लेते हैं। कंप्यूटर की सहायता से विभिन्न प्रकार के कार्य संपन्न किए जा सकते हैं। आधुनिक कंप्यूटरों में अलग अलग तरह के कार्य एक साथ करने की क्षमता होती है। तो उसके बाद हम बात करते हैं अगली विशेषता की। कंप्यूटर की अगली विशेषता हो जाएगी पुनरावृत्ति। अगली विशेषता हो जाएगी पुनरावृत्ति, रिपीटेशन। रिपीटेशन की बात करें तो कंप्यूटर को आदेश देकर एक ही तरह के कार्य बार बार समान विश्वसनीयता और तीव्रता से कराए जा सकते हैं। उसके बाद बात करें अगली विशेषता की तो हो जाएगी स्फूर्ति। अगली विशेषता स्फूर्ति। कंप्यूटर एक मशीन होने के कारण मानवीय दोषों से रहित है। इसे थकान तथा बोरियत महसूस नहीं होती और हर बार समान क्षमता से कार्य करता है। उसके बाद बात करें अगले विशेषता तो हो जाएगी अगली विशेषता हमारी हो जाएगी गोपनीयता। अगली विशेषता हो जाएगी गोपनीयता। आप गोपनीयता के बारे में बता बात करते हैं। पासवर्ड के प्रयोग द्वारा कंप्यूटर के कार्य को गोपनीय बनाया जा सकता है। पासवर्ड के प्रयोग से कंप्यूटर में रखे डाटा और कार्यक्रमों को केवल पासवर्ड जानने वाला व्यक्ति ही देख सकता है या फिर बदल सकता है। तो आप लोग इस गोपनीयता के बारे में भली भांति जानते होंगे क्योंकि सभी लोग एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ करते हैं और सभी लोग पासवर्ड लगभग रख, रखते हैं। इसलिए कंप्यूटर की इस विशेषता के बारे में सभी लोग आसानी से समझ सकते हैं। तो उसके बाद अगली विशेषता हो जाएगी कार्य की एकरूपता। कार्य की एकरूपता के बारे में बात कर लेते हैं। कार्य की एकरूपता। बार बार तथा लगातार एक ही कार्य करने के बावजूद कंप्यूटर के कार्य की गुणवत्ता पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। ये कार्य की एकरूपता हो जाएगी। उसके बाद अगली विशेषता हो जाएगी विश्वसनीयता।
अब विश्वसनीयता की बात करते हैं। कंप्यूटर प्रोसेस के पश्चात सही व भरोसेमंद परिणाम देता है तथा गलती की संभावना नगण्य होती है। नगण्य का मतलब है ना के बराबर होती है, गलती की संभावना ना के बराबर होती है। उसके बाद अगली विशेषता हो जाएगी, अगली और अंतिम विशेषता ये हो जाएगी कागज के प्रयोग में कमी। कागज के प्रयोग में कमी। कंप्यूटर के सही प्रयोग से कागज की खपत में कमी की जा सकती है, जिससे पर्यावरण संरक्षण में मदद भी मिलती है। तो ये थी कंप्यूटर की विशेषताएँ। कैसे लग, कैसा लगा आपको ज़रूर कमेंट करिएगा। और एक बार फिर से कहना चाहूँगा, अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके बाद हम बात करते हैं कंप्यूटर की सीमाओं की तरफ। तो कंप्यूटर की सीमाएँ जान लेते हैं। लिमिटेशंस ऑफ द computer, इसके बारे में जान लेते हैं। बुद्धिहीन, कंप्यूटर बुद्धिहीन है, नो माइंड। कंप्यूटर के पास स्वयं का कोई माइंड नहीं होता। कंप्यूटर में स्वयं की सोचने और निर्णय लेने की क्षमता नहीं होती। यह केवल दिए गए दिशा निर्देशों के अंदर ही कार्य कर सकता है। उसके बाद बात करें अगले जो सीमा है वो हो जाएगी खर्चीला। कंप्यूटर के हार्डवेयर तथा सॉफ्टवेयर काफ़ी महँगे होते हैं तथा इन्हें समय समय पर आवश्यकता अनुसार परिवर्तित भी करना पड़ता है। उसके बाद बात करें तीसरी सीमा हो जाएगी कंप्यूटर की वायरस का खतरा। वायरस के खतरा के बारे में बात करते हैं तो वायरस का खतरा हो जाएगा। कंप्यूटर में वायरस का खतरा बना रहता है जो सूचना और निर्देशों को दूषित या समाप्त कर सकता है। ये वायरस कंप्यूटर की भंडारण क्षमता को भी प्रभावित करते हैं, अर्थात जो चीज़ें उसमें संचयित होती हैं उस, उससे उस पर वायरस का प्रभाव पड़ता है। हालाँकि एंटीवायरस सॉफ्टवेयर का प्रयोग कर इससे बचा जा सकता है। आप लोगों ने जो भी लोग laptop यूज करते हैं वो एंटीवायरस ज़्यादातर अब लोग एंटीवायरस का भी उपयोग करते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं अगली विशेषता की। तो हमारी अगली विशेषता हो जाएगी विद्युत पर निर्भरता। विद्युत पर निर्भरता, कंप्यूटर अपने कार्य के लिए विद्युत पर निर्भर करता है तथा इसके अभाव में कोई भी कार्य संपन्न कर पाने में सक्षम नहीं है। तो ये थी, माफ़ कीजिएगा, तो ये आज मैंने इतना ही वीडियो बनाया था। तो इस आप इसके बारे में लाइक सब्सक्राइब करें और शेयर करें। इसके बारे में ज़रूर कमेंट करिएगा कि ये वीडियो कैसा लगा आपको। तो वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।